उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी की तरफ से नए शिक्षा आयोग और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर नया बयान सामने आया है। जी हां, हम आपको पूरी अपडेट बताएंगे उन्होंने क्या कहा, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। बड़ी अपडेट हम आपके लिए लेकर आए हैं दोस्तों। कल एक जनसभा के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा और बताया कि रोजगार मेलों में उन्होंने 2.6 करोड़ युवाओं को रोजगार दिया है। वहीं पर उन्होंने ये भी बताया कि पिछले छः सालों में छः लाख युवाओं को सरकारी नौकरी भी उन्होंने दी है, ये भी उन्होंने जानकारी दी। ठीक है, इसके अलावा उन्होंने ये भी जानकारी दी कि हमने पिछले कई सालों में एक लाख चौंसठ हज़ार प्राथमिक शिक्षकों की भी भर्ती की है, ये भी उन्होंने जानकारी दी। और इसी में बहुत महत्वपूर्ण घोषणा उन्होंने दोस्तों ये कर दी कि जल्द ही नया शिक्षा आयोग का गठन किया जा रहा है, यानी आने वाली सात तारीख से दस तारीख के बीच में नया शिक्षा आयोग का गठन हो जाएगा। मैंने पहले भी आपको बताया, उसी की यहाँ पर घोषणा की गई है और बताया गया है कि नए पदों को जो भरने में कोई गैप भी नहीं रखा जाएगा, यानी कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती जिसमें से पदों की संख्या काफ़ी ज़्यादा संख्या में रिक्त है, उनको भी तुरंत यहाँ पर भरा जाएगा। यहाँ पर ये चीज़ें बताई गई क्योंकि गैप ना रहना उनको भरने में, इसका मतलब नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन आपको देखने को मिलने वाले हैं, साथ में UP TET भी देखने को मिलने वाला। तो ये जो घोषणा है वो बीएड, बीटीसी, बीएड छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी राहत भरी खबर होने वाली है।